ब्राम्भन स्वाभिमान सम्मेलन रार्मितिक दलों से हम लोग अपनी अधिकार की मांग करते हैं अपने गरीब ब्राम्भनों के कल्यान के लिए रुजगार डेवलप हो उनकी सिक्षा मजबूत हो उनका स्वास्त दूस्त हो ब्राम्भन महासभा के प्रदेश अध्यक्ष अशुतोस कुमार जहान ने आज प्रिस कौनफरेंस कर ब्राम्भन स्वाभिमान समेलन का मुख्य उद्देश से बताए उन्होंने क्या कुछ कहा आप इस खबर में सुनिये ब्राम्भन स्वाभिमान समेलन का मकसद ये है कि राजितिक दलों से हम लोग अपनी अधिकार की मांग करते हैं सरकार से हमारी समाज की सुरक्षा और उसकी विगास की मांग करते हैं लेकिन सबसे महत पुर्ण बाद ये है कि हम ब्राम्भनों को अपने गरीब ब्राम्भनो हो असल फोकस उस पर कढ़ने जा रहे हैं कि मेरे समाज का जो पिछ्रा नरका है उसकी साविक कैसे हो उसकी बिवाद में मिधावी है हम लागातार कर रहे ह Düquito आंसिक रूप से अभी तक हुआ है अब हम लोग ब्रिहतर रूप से दो हजार चोबिस में एक लक्ष पुनिदारित करेंगे और दस साल के अंदर हम लोगों का लक्ष होगा कि मेरे समाज में कोई गरीव नहीं दहेगा असल उद्देश वहाँ है हमारे संगठन का जो हमारा कर कर्तब भी बनता है ब्राह्मनों का कर्तब है कि हमारे समाज में कोई गरीव है तो उसको उन्ययन करके उसको उठाया जाए असल उद्देश वहाँ है इसको लोग राइंतिक रंग भी लेकिन हम जब एक जूट होंगे तो दिश्यत रोप से राइंतिक अधकार भी हमको मिले है अब सबी ब्राम्नों को एगजूट कर्ले का प्रयास कर रहे हैं ौपू सभागार में यो fandrov हो रहा है वह इतिहास में पहली बार ब्राम्हन सम्मेलन होने जा रहा है अभी तक जेनती समारों वेगरा वेगरा होता था लेकिन डंके की चोट पर ब्राम्हन सम्मेलन पहली बार हो रहा है यहास में पटना में तो निशित्रोप से यह एतिहासिक होगा और हम सब से आगरह करेंगे आपके मात्यम से कि जितने भी ब्राम्भन आपके मात्यां से इस आवाज को सुन रहे हैं वो स्वता अस्पुर्थ अपने अपने संसाधनों से यहां पहुचें और इसको सफल बढ़ें जी आज के सभी गरीब ब्रामनों को बढ़ावा देना फिलाल इस वक्त की खबर में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें साथ हे मारे यूट्यूब चैनल एक न्यूस 24 को सब्सक्राइब कर ले यदि आप हमें फिसू कर देख पा रहे हैं तो हमारे फिसू पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तवाम खबरों के लिए बने रहे हैं हमारे साथ धन्यवाद